नमस्कार साथियों। साथियों, आज हम बात करेंगे इस खूबसूरत सी पत्तियों वाले पौधे के बारे में। और आप देखेंगे कि प्रकृति के खजाने में बहुत सारे अद्भुत पौधे भरे पड़े हैं। मतलब ये कि प्रकृति ने जीवित रहने के लिए हमें हर चीज़ आशीर्वाद के रूप में उपलब्ध कराई है। ये पौधा भी उन्हीं, उसी अद्भुत खजाने में से एक है। ये है kali_haldi. kali_haldi औषधीय गुणों से भरपूर है। तो वैसे तो हम हल्दी के बारे में तो बहुत जानते हैं, पीली हल्दी तो हर घर की रसोई में उपलब्ध मिल जाएगी और उसके गुणों से भी हम वाकिफ़ हैं अच्छी तरह से। लेकिन kali_haldi बहुत कम लोगों ने देखी है। और इसका उपयोग जो ना, जैसे पीली हल्दी को तो हम सब लोग इस्तेमाल करते ही हैं, दूध में मिला के पी लेते हैं। और ये लेकिन जो kali_haldi है, ये पीली हल्दी से एकदम अलग है और इसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। ये अदरक परिवार का ही पौधा है और चिकित्सा जो परियोजनाओं में बहुत इसका, दवाइयों में बहुत इसका प्रयोग होता है। ये दर्द निवारक, दांत दर्द, चकत्तों, पेट की समस्याओं, ऑस्टियोआर्थराइटिस, ब्लड शुगर, वजन घटाने के लिए, पित्त उत्पादन, पाचन में बहुत मददगार है, लीवर की समस्याओं से बहुत फ़ायदा देती है, एंटीऑक्सीडेंट, इसमें प्राकृतिक एंटीऑक्सीडेंट मिलते हैं, एंटी इन्फ्लेमेटरी है, फेफड़ों के विकार, ब्रोंकाइटिस, निमोनिया, अस्थमा, खुजली, ये इन सब में kali_haldi ना इसका इस्तेमाल होता है, इनकी दवाइयों में इसका इस्तेमाल होता है। ये आप पाउडर बना के ले सकते हैं, टिंचर इसका बनाया जाता है, पेस्ट बनाया जाता है। फेस पे, चेहरे पे सुंदरता, सौंदर्य प्रसाधनों में और दवाइयों में बहुत इसका इस्तेमाल होता है। और ये एशिया का ही मूल निवासी पौधा है, लेकिन इसकी विदेशों में खूब मांग हो रही है। और कोरोना के टाइम पे, क्योंकि ये इम्यूनिटी बूस्टर भी है, कोरोना के टाइम पे इसके रेट आसमान को छूने लगे थे। kali_haldi को एक मतलब जड़ी बूटी तो है ही है, लेकिन ये एक दुर्लभ जड़ी बूटी है। इसमें कर curcumin curcumin एक तत्व है, एक पदार्थ है, इतना किसी पौधे में नहीं पाया जाता जितना kali_haldi में होता है। तो इसको ये कह सकते हैं कि ये पीली हल्दी का एक छोटा चचेरा भाई है और उत्तर पूर्व के साथ साथ मध्य प्रदेश, गुजरात, कई राज्यों में इसकी आजकल खेती हो रही है, बड़े पैमाने पे खेती हो रही है। लेकिन जितनी डिमांड है ये अभी भी उतना उपलब्ध नहीं हो पाता है। इसकी जो पहचान है वो एक तो इसके जो कंद होते हैं ना, कंद जो काट के अगर देखेंगे तो काले और नीले रंग के होते हैं। काले और नीले रंग के बल्कि बीच में समझे ये स्याही के रंग के होते हैं। जैसी स्याही होती है ना पेन में भरने वाली, उस स्याही के रंग के होते हैं। और जैसे कहते हैं ना कि पीली हल्दी ने तो पूरे हिंदुस्तान में ही तहलका मचा रखा, लेकिन ये kali_haldi जो है ना, ये एकदम जादुई है। हाँ, और उसका पीली हल्दी का ही ये चचेरा भाई का ये बारहमासी जड़ी बूटी है। और इसमें जो फूल आते हैं वो लाल लाल उसके जो मार्जिन के साथ पीले फूल आते हैं। टॉन्सिल, सूजन, सांप काटने में घाव पर पेस्ट बनाकर इसका लगाया जाता है। एंटी फंगल गुण भी इसमें होते हैं। आ, अंदर से काले रंग की होती है, जैसे मैंने बताया स्याही के कलर की होती है। और पौधा एक केली का पौधा जो होता है ना, केली के पौधे के समान ही ये भी होता है। और वैसे देखा जाए तो इसको बताते हैं कि वशीकरण का ये, इसके अंदर वशीकरण की अद्भुत क्षमता होती है। लोग इसे नज़र उतारने में, टोने टोटकों में बहुत इस्तेमाल करते हैं, इसीलिए इसकी खूब डिमांड बढ़ रही है। लोग कहते हैं कि kali_haldi के गांठों को तिजोरी में रखिए तो धन का अभाव नहीं होता। ये एंटी अल्सर और एंटी बैक्टीरियल गुण इसमें बहुत होते हैं। अस्थमा, सांस संबंधी रोगों में, सर्दी जुकाम, खांसी में, माइग्रेन में बहुत लाभदायक है। इसका जो वो curcumin नामक जो इसका तत्व है ना, उसके कारण इसमें एंटी कैंसर गुण पाए जाते हैं। डॉक्टर सलाह देते हैं जिनको कैंसर हो जाता है कि डेली डाइट में इसको शामिल कर लीजिए। डेली लेने के लिए इसे दस ग्राम बताया था कि दस ग्राम इसको डेली लीजिए, तो बहुत ये सारे जो मैंने बताया ये सारे चीज़ों में फिर ये लाभदायक हो जाती है, आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करती है।
और इसकी जो पत्तियां हैं ना, पत्ती के बीच में काली सी धारी होती है ये, तो ये काली धारी इसकी पहचान है इसकी पत्ती की। और काला नीला के बीच का कलर इसका कंद को अगर काट के देखते हैं तो वो होता है। अब हमने इसको गमले में पिछली बार ये लगाया था। ये एक्चुअली जब मैच्योरिटी की तरफ बढ़ती है तो पत्तियां गिरा देती है और कंद रह जाते हैं इसके। तो कंद इसी में पड़े थे, पिछली बार एक कंद था, बहुत सारे पौधे देखे गमले में नज़र आ रहे हैं। तो इसको बताया जाता है बहुत टोने टोटके, ज्योतिष शास्त्र में इसका बहुत चमत्कारी इसको मानते हैं। आयुर्वेद में तो इसको बहुत मानते ही हैं लाभकारी, लेकिन ज्योतिष शास्त्र वगैरह में भी इसका, और इसका एक्सपोर्ट हो रहा है आजकल। वास्तु के अनुसार पूजा साधना, ऐश्वर्य दाता है ये kali_haldi, और दुर्लभ जड़ी बूटी है वैभव के लिए। ये इसको घर में रखते हैं, उगाया जाता है। तो बहुत ही देखिए इसका कलर जो kali_haldi का और पत्तियों का इस तरह की ये दिखती है। kali_haldi की सेल्फ लाइफ बहुत कम होती है, तीन चार महीने में ये एक्सपायर हो जाती है, इसीलिए ये महंगी होती है। kali_haldi गठिया, मिर्गी के जैसे रोगों में भी काम आती है। इसके काले रंग के कारण इसको काली देवी के रंग से भी जोड़ा जाता है और काली पूजा में उपयोग करते हैं। इसका जो मेन राइजोम होता है वो मदर होता है और उससे छोटे छोटे राइजोम निकलते हैं और बहुत सारे राइजोम बनते जाते हैं। तो इसका बीज बीज बहुत महंगा आता है, इसलिए किसान इसको कर नहीं पाते हैं। इसकी जो डार्क ब्राउन कलर के इसके राइजोम होते हैं, और जैसे मैंने बताया ये पेरिनियल हर्ब है और इसका नेटिव प्लेस एशियाई है, ornamental और हमारा जो meditional plant है, स्लो ग्रोइंग है। आठ नौ महीने लग जाते हैं इसे मैच्योर होने में, और इसको कई नामों से पुकारा जाता है। इसको narakachur, black_zedoary, siyahhaldi, kali_haldi, इन नामों से इसको पुकारा जाता है। इसको narkhar भी कहा जाता है। तो वैसे इसका बॉटनिकल नेम जो है वो curcuma केसिया है। जहाँ तक इसको लगाने की बात है तो ये तीस से साठ सेंटीमीटर की होती है और सामान्य उपजाऊ भूमि, जितनी भी हमारी सामान्य उपजाऊ भूमि है, भुरभुरी भूमि में कंद को फूलने में अच्छा रहता है। तो ये सभी सामान्य उपजाऊ भूमि हो जाती है। कंद या पौधा इसका रोपा जाता है और रोपाई के 250 दिन बाद पैदावार मिलने लगती है। गांठों को धूप में सुखाकर इसको बेच देते हैं डायरेक्ट।
और 12 से 15 कुंटल सूखी kali_haldi प्रति एकड़ पैदा हो जाती है और 500 रुपये किलो ये न्यूनतम 500 रुपये किलो बाज़ार में बिक जाती है। खेत में बस पानी नहीं रुकना चाहिए, इस तरह का पानी हमें रखना है। कीट कीट रोग इसमें कोई लगते नहीं, खुद ये जड़ी बूटी है तो कीटनाशक हमें इस्तेमाल नहीं करना। और जून माह में इसकी खेती के लिए बढ़िया, वैसे तो अप्रैल से लेकर जून तक इसे लगा देते हैं। इसका जो परिवार है वो जिन्नी वरेली परिवार, जिन्नी वरेसी परिवार है। पत्तियाँ इसकी चौड़ी गोलाकार, ऊपर सतह पर नीले बैंगनी रंग की एक मध्य सिरा युक्त होती है। पुष्प इसका गुलाबी, राइजोम बेलनाकार होते हैं और टेम्परेचर इसके लिए ना 15 से 40 डिग्री के बीच में ये आराम से होती है। मिट्टी हल्की दोमट, बलुई, मटियार सभी में हो जाती है, लेकिन वही भुरभुरी मिट्टी में, गमलों में भी अगर रखें तो भुरभुरी मिट्टी रखिए, बड़ी अच्छी चलती है। और इसकी जो लाइन से लाइन की दूरी अगर खेत में है 30 सेंटीमीटर और पौधे से पौधे की दूरी 20 सेंटीमीटर रखिए और 5 से 10 सेंटीमीटर गहराई पर कंद को रोप दीजिए। और ये खुदाई इसकी सर्दियों के अंत मतलब जनवरी से मार्च तक इसकी खुदाई हो जाती है और ढाई किलो प्रति प्लांट गांठ इसकी मिल जाती है। 1100 पौधे प्रति हेक्टर लगते हैं और इससे हमारा 40 से 48, 40 से 45 टन प्रति हेक्टर ये पैदा हो जाती है। पूजा के साथ साथ कम हर शुभ कार्य में इसका kali_haldi का उपयोग होता है। पीली वाली तो मसालों के रूप में ज़्यादा प्रयोग होती है, लेकिन ये अन्य बहुत सारे इसके प्राकृतिक जो हमारे सौंदर्य प्रसाधन हैं उनमें, दवाइयों में इसका खूब इस्तेमाल होता है। जहाँ तक गमलों में उगाने की बात है, 10 से 14 इंच के गमले में इसको बो दीजिए, 20-25 दिन में कंद में जमा हो जाना शुरू हो जाता है और 500 ग्राम प्रति गमला ये इससे कंद मिल जाते हैं। डेली रूटीन में इसको आप जोड़ सकते हैं डेली डाइट में। और इसमें मैंने बताया ज़्यादा केमिकल इसमें कोई इस्तेमाल करना ही नहीं होता, बस मिट्टी भुरभुरी रखें और जब भी इसकी पत्तियां सूखने लगे तो पानी देना इसको बंद कर दीजिए और फिर इसको निकाल कर सुखा लीजिए। तो इसको पाउडर, पेस्ट, टिंचर और ऑयल भी इसका बना सकते हैं। इसकी जो मिट्टी की पीएच है वो साढ़े छः से साढ़े सात तक अच्छी रहती है। जैसे कि मैंने बताया कि पंद्रह डिग्री से ऊपर और पैंतालीस के नीचे अच्छी चलती है। वैसे आइडियल टेम्परेचर पैंतीस से जल्दी चालीस डिग्री सेंटीग्रेड अच्छा होता है। और इसको उगाने का समय वही जून का महीना सबसे बेटर है, अप्रैल से जून तक लोग उगा लेते हैं। अदरक की तरह ही इसको उगाते हैं, जिसको जनवरी से अप्रैल तक इसकी हार्वेस्ट कर कर लेते हैं। आ, इसकी जो सबसे बड़ी समस्या है कि बीज बहुत महंगा मिलता है, इसलिए थोड़े कुछ कंद मिल जाए तो उन्हीं से उगा लीजिए। तो इसमें काफ़ी महंगा है और ये आयुर्वेद में और श्रृंगार सामानों में बहुत उगती है। और तो कहा जाता है ये प्रकृति का दुर्लभ का खजाना है ये।
और ये जो इसका जो मल्टीप्लिकेशन रेट है, इसके एक तरह से वन इस टू थ्री है, मतलब एक कंद बोओगे तो तीन गुना उसके हो जाते हैं। पानी सप्ताह में एक बार खेती में अगर कर रहे हैं तो पानी सप्ताह में एक बार दीजिए, देख के जितनी ज़रूरत है। तो लोग इसको बेड बना के भी अब बोने लगे, इसकी खेती करने लगे हैं और ऑर्गेनिक खेती करते हैं, क्योंकि ये चिकित्सा क्षेत्र, ज्योतिष, आयुर्वेद, नज़र तंत्र, इनमें टोने टोटकों में खूब इसका इस्तेमाल होता है। वशीकरण के लिए बड़ा चमत्कारी पौधा इसको बोला जाता है। तांत्रिक, मांत्रिक, धन प्राप्ति के लिए इसको इस्तेमाल कर, लक्ष्मी पूजा में करते हैं। इसके साथ साथ ये ड्रैगन फ्रूट के साथ इसकी kali_haldi की खेती उसके बीच में की जा सकती है, कुछ लोग कर भी रहे हैं, तो उससे डबल मुनाफा एक तरह से हो जाता है। भारतीय वनस्पति है और आयुर्वेद में तो चमत्कारी पौधा है। में kali_haldi को महत्वपूर्ण औषधि माना गया है, धार्मिक रूप से शुद्ध मानी जाती है, दुर्लभ प्रजाति है। काली नीली इसकी कंद होती है। सौंदर्य प्रसाधन, मेडिसिन्स में इसका बहुत उपयोग है। आजकल इसका खूब एक्सपोर्ट हो रहा है और साबुन, कैंडी, क्रीम, एसेंशियल ऑयल इससे तैयार हो रहे हैं। तो ये हमारे हिंदुस्तान की kali_haldi अमेरे तक, अमेरिका तक इसको एक्सपोर्ट हो रहा है। तो ये बहुत ही अच्छा पौधा। तो कैसा लगा मेरा वीडियो साथियों? अच्छा लगा तो कमेंट करिएगा, लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नमस्कार साथियों।